IPL में यूं तो अक्सर बल्लेबाजों का दबदबा देखने को मिलता है, लेकिन कुछ गेंदबाज ऐसे होते हैं जो इस टूर्नामेंट में अपनी छाप छोड़ने में कामयाब रहते हैं। और टीम इंडिया के अगर एक गेंदबाज की बात करें तो इसमें से एक बड़ा नाम है yuzvendra chahal। जी हाँ, लेग स्पिनर yuzvendra chahal जो आरसीबी के लिए खेलते हैं, पहले खेलते थे, उन्होंने ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की और अब वो rajasthan royals के लिए खेल रहे हैं। लेकिन yuzvendra chahal के लिए इस बार निजी तौर पर चुनौती काफ़ी बड़ी होगी, क्योंकि अगर पिछले छः महीने में देखा जाए तो yuzvendra chahal भारत की टी ट्वेंटी टीम में शामिल तो रहे हैं, लेकिन प्लेइंग इलेवन का हिस्सा नहीं रहे हैं। अगर वर्ल्ड कप की बात करें, पिछले साल ऑस्ट्रेलिया में जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था उसमें yuzvendra chahal प्लेइंग इलेवन का हिस्सा नहीं रह रहे थे, जिसके चलते काफ़ी आलोचना हो रही थी। हाल के अगर देखा जाए, जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जो वनडे सीरीज़ हुई उसमें भी yuzvendra chahal को एक भी मैच खेलने का मौका नहीं मिला। अभी टीम इंडिया में अगर आप देखा जाए, अगर स्पिनर के तौर पे काफ़ी कंपटीशन बढ़ गया है, जहां पर आपके पास रविंद्र जडेजा तो हैं ही, अक्षर पटेल और रविंद्र जडेजा दो लेफ्ट आर्म स्पिनर एक साथ खेलते हैं। इसके अलावा अगर आप देखा जाए कुलदीप यादव, कुलदीप यादव जब मैन ऑफ द मैच भी रहते हैं उसके बावजूद उनको मौके नहीं मिलते हैं, तो कुलदीप यादव ने भी ज़बरदस्त वापसी की है। वॉशिंगटन सुंदर हैं, yuzvendra chahal भी हैं। तो कुल मिलाकर टीम इंडिया में जो कंपटीशन है सफ़ेद गेंद की क्रिकेट में, खासकर फटाफट फॉर्मेट की क्रिकेट में, यहाँ वहाँ पर yuzvendra chahal के लिए ज़बरदस्त चुनौती मिल रही है उन्हें, सीनियर खिलाड़ी से भी, यंगस्टर से भी। ऐसे में युजवेंद्र पे दारोमदार होगा कि वो जो कामयाबी उन्होंने पिछले एक दशक लगभग रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के साथ निभाई, वैसी ही कामयाबी वो rajasthan royals के साथ निभाएं, क्योंकि अगर yuzvendra chahal पुराने चहल को ढूंढने में कामयाब होते हैं तो न सिर्फ उनकी फ्रेंचाइजी को फ़ायदा होगा, yuzvendra chahal को निजी तौर पर फ़ायदा होगा और मुमकिन है कि ये फ़ायदा भारतीय क्रिकेट को भी मिलेगा, क्योंकि yuzvendra chahal इस फॉर्मेट में लेग स्पिनर के तौर पर अगर आप बात किया जाए भारतीय क्रिकेट में उनका कोई सानी नहीं है। अगर उनके स्ट्राइक रेट को देखें, उनके एवरेज को देखें, उनके औसत को देखें, सारी चीज़ों में। लेकिन हाल के दिनों में पिछले कुछ सालों में उनके लिए कंपटीशन भी आया है, चाहे आप रवि बिश्नोई की बात करें या फिर चाहर की बात करें, इन दोनों खिलाड़ियों ने yuzvendra chahal को चुनौती पेश की है। और अगर कोई और नया लेग स्पिनर इस ipl के दौरान चमकता है तो दबाव निश्चित तौर पर yuzvendra chahal पर पड़ सकता है। लेकिन चहल बेहद अनुभवी खिलाड़ी रहे हैं, कई मौके पर अपने करियर पर उन्होंने दिखाया कि जब भी उन पर दबाव रहा है, जब भी कामयाब वापसी करने का दबाव रहा है, उन्होंने कर कर ये चीज़ें दिखाई हैं। उम्मीद की जानी चाहिए ipl 2023 में एक बार फिर से आपको चैंपियन yuzvendra chahal देखने को मिलेगा और इस बात में शायद किसी को शक नहीं होना चाहिए, क्योंकि कामयाबी के लिए फ़िलहाल, कामयाबी ही नहीं, मौके के लिए yuzvendra chahal काफ़ी भूखे हैं और वो हमला बोलेंगे विरोधी खिलाड़ियों पर।